प्रदेश में हुई आसमे मावट और ओला ब्रिस्टी पर मद्देप्रिदेश के क्रिशी मंत्री कमल पटेल ने कहा कि मौसम में परिवर्तन से ओले गिरने के कारण किसानों की फसल बरबाद हुई है करीब 500 इस्थानों पर ओले गिरे जिस से चनी और गेहु की फसल बरबाद हुई है मैं किसानों से निवेदन करता हूँ कि उन्हें घबरानी की जरूरत नहीं है सरकार किसानों के साथ खड़ी हुई है एगरिकल्चर कॉलेज की खाली भूमी पर प्रकृतिक खेती करवाए हर विभाग में थर्ड पार्टी का पूरा एक सिस्टम बनाए है जो हमारी कम्यों के बारे में हमें निस्पक्ष रूप से जानकारी दे साथ ही उन्होंने सिक्षा को लेकर और भी कई बाती की मोसम में परिवर्तन के कारण ठंड के सीगन में जब फसल बहुत अच्छी लेरा रही थी किसानों के खेतों में गेहूं, चना, सर्सों, अला, अलान लेकिन तीन-चार दिन से मोसम में परिवर्तन हुआ और तेज हवाओं के साथ बारिस और ओले गिरने से कई जिलों में और बाकी जगे भी तरी 500 इस्तानों पर ओले गिरें तेज हवा के साथ बारिस के कारण फसल आरी की हो गई, लोकट हो गई और ओले से पूरी चने की और केहों की भसल और बाकी भसले भी पूरी तरह से कई जगे नश्ट होई है ये किसानों के उपर जिस प्रकार कोरोना का संकट सो साल में नहीं आया ऐसा है ये ओले भी इतनी बड़ी छेतर में कभी नहीं गिरे जितने इस बार गिरें है और इसलिए बहुत बड़ा संकट आया है किसानों का लेकिन मैं किसान भाईयों से निवेदन कर रहा हूं कि आपको घबनाने की जरवत नहीं है, चिंता करने की जरवत नहीं है, भारती जंता पार्टी की सरकार, किसानों की सरकार है, गरीबों की सरकार है, केंद्र में और प्रदेश में प्रधान मंती नरेंद मोधी जी, केंद्र में और प्रदेश में मानी किसानों के साथ इस संकट में खड़े हैं हमारी सरकार किसानों के साथ खड़िये यह आपका संकट नहीं हमारा संकट और इसलिए पूरा संकट हम अपने उपर ले रहे हैं और सभी कलेक्टरों को मानी मुख्यमंत्र जी के निर्देश पर हमने निर्देशित कर दिया सभी कियोग्राफी करके पंचनावा बना एक काफी किसान को दें पाइश लोगों के स्ट्रक्षर करा के एक काफी अपने पास रखे ताकि किसान पूरी तरह संतुष हो जाए कि हमारा सर्वे हुआ है और बहुततर घंटे के अंदर भीमा कंपनी को सुचित करें भीमा कंपनी के में में कल हर्दा गया था दोरे पर तो भीमा के कलेक्टर और डीडिय तिनों को लेकर गया था साथ में और बहुततर घंटे के अंदर अधिस उचित कर देते हैं तो भीमा कंपनी पच्छिस परसेंट राशी ततकाल हम राहत दिला देंगे और पिच्छोतर परसेंट राशी जो किसान की छती की पूर्ती करके कर सकें ताकि जो नुक्सान हुआ है वो किसान का ना हो सरकार उसको वहन करेगी भीमा कंपनी वहन करेगी खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिट भारट टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें